गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स जैसा कि हम तीन लेक्चर बजट के बारे में डिस्कस कर चुके हैं, बजट का अर्थ, बजट कैसे तैयार करना है, और थर्ड लेक्चर में हमने एक अच्छे बजट के कुछ सिद्धांतों की व्याख्या के बारे में पढ़ा था, जिसमें कुछ पॉइंट डिस्कस करने रह गए थे। हम एक बार उन पॉइंट को कंप्लीट कर लेते हैं आज। कल फिर हम हिस्ट्री को लेकर प्लस टू हिस्ट्री की क्लास को लेकर फिर आपके समक्ष उपस्थित होंगे। जो ये बजट का क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट है प्लस टू क्लास के लिए। ये सिलेबस में भी और पब्लिक एड में भी क्वेश्चन ये पूछा जाता है। लॉन्ग में भी बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है और इसका शॉर्ट क्वेश्चन आता ही है। देखो क्वेश्चन क्या था? एक अच्छे बजट के सिद्धांतों की व्याख्या कीजिए। क्वेश्चन आपने देख लिया, एक अच्छे बजट के सिद्धांतों की व्याख्या कीजिए। कल भी हमने ये क्वेश्चन हमारे लेक्चर लेक्चर थ्री में पढ़ा था। इसके कुछ पॉइंट थे, कुछ पॉइंट रह गए थे। पहला था बजट का निर्माण कार्यपालिका का उत्तरदायित्व होना चाहिए। दूसरा था योजना का सिद्धांत। तीसरा था संतुलित बजट का सिद्धांत। फोर्थ था बजट का नकदी आधार। पांचवा था बजट वार्षिक होना चाहिए, प्रकाश, बजट प्रकाशन होना चाहिए, स्पष्टता, लचकीलापन और कम खर्च वाला बजट होना चाहिए। ये इसके एक अच्छे बजट के मुख्य सिद्धांत थे। कल हमने इसके चार पॉइंटों का डिटेल में पढ़ भी लिया था, आप लोग भी देख रहे होंगे। आज हम बात करते हैं इनके फोर बजट का फोर पॉइंट है। बजट का नकदी आधार। बजट के नकदी आधार का अर्थ है कि बजट में आय व्यय का अनुमान आगामी वर्ष की आय, जो आगामी वर्ष आने वाला वर्ष है, उसकी आय तथा व्यय के आधार पर लगाया जाना चाहिए। इसमें दूसरे वर्षों में जो दूसरे वर्ष हैं उसमें होने वाली आमदनी कितन आमदनी को आधार नहीं मानना चाहिए तथा अगले वित्त वर्ष में होने वाले वित्तीय वर्ष में होने वाले व्यय के लिए कोई आदेश जारी नहीं करना चाहिए। यही क्या है? बजट का नकदी आधार है। बजट का बजट वार्षिक होना चाहिए, अर्थात बजट क्या कहता है? पूरे वर्ष का होना चाहिए। बजट को एक वर्ष अवधि के लिए बनाया जाना चाहिए। क्या कहा उसने? बजट को एक वर्ष की अवधि के लिए बनाया जाना चाहिए, क्योंकि विश्व के लगभग सभी देश इस सिद्धांत को मानते हैं कि भारत का बजट भी एक वर्ष के लिए बनाया जाता है, जिसकी अवधि एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक होती है। देखो बेटा, आपने बजट वार्षिक होना चाहिए, सबने बता दी कि भारत का बजट भी एक वर्ष के लिए होना चाहिए, जिसकी अवधि आपको पता है एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक होती है।
दूसरा आगे नेक्स्ट आता है प्रकाशन। बजट जनता के लिए बनाया जाता है। सभी को पता है कि जो बजट है जनता के लिए बनाया जाता है, संसद में पेश किया जाता है। हम सब लोग देखते हैं जब बजट आता है कि जनता के लिए बनाया जाता है तथा इसका सबसे अधिक सर्वाधिक प्रभाव भी किस पर पड़ता है? जनता पर ही पड़ता है। इसलिए बजट का उचित प्रकार से, बजट है उसका उचित प्रकार से प्रचार तथा प्रकाश होना चाहिए। क्यों जो बजट है स्पष्ट रूप से होना चाहिए, उसका प्रचार भी है प्रकाशन भी। क्यों प्रकाशन? क्योंकि ताकि सारी जनता बजट का पूरा ज्ञान हो सके, भी जनता को भी बजट का पूरा ज्ञान हो सके, इसीलिए। उसके बाद आता है स्पष्टता। बजट इतना स्पष्ट होना चाहिए, बजट इतना स्पष्ट होना चाहिए ताकि आम जनता को की आसानी से समझ आ सके। स्पष्टता क्या कहना है? स्पष्ट रूप से, मतलब बजट इतना स्पष्ट होना चाहिए कि जो आम आम लोग हैं, आम जनता है, वो भी इसको आसानी से समझ सके। स्पष्ट की जो अपना स्पष्ट की करें कि जो उसकी भाषा है सरल होनी चाहिए, स्वयं सुगम होना चाहिए, मतलब आम जनता के समझ में आना चाहिए। उसके बाद आती है बात लचकीलापन की। जो बजट है, बजट बनाते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि बजट की प्रकृति लचीली होनी चाहिए। लचकीलापन क्या है भाई? बजट बनाते समय हमें इस बात का भी ध्यान रखें कि जो बजट है उसकी प्रकृति लचीली होनी चाहिए, ताकि क्यों लचीलापन का मतलब क्या होता है कि हम उसमें कुछ भी, ताकि भी कोई जरूरत पड़े तो हम उसमें कुछ भी परिवर्तन कर सकें या किए जा सके। लचकीलापन का अर्थ समझ गए, पर परिवर्तन करना कि समय पड़े तो हम उसमें परिवर्तन कर सकें। कम खर्च, बजट बनाते समय कम खर्च के सिद्धांत की पूरी ईमानदारी के साथ लागू किया जाना चाहिए। कम खर्च क्या है? बजट बनाते समय कम खर्च के सिद्धांत की, जो कम खर्च के सिद्धांत है उसकी पूरी ईमानदारी के साथ लागू किया जाना चाहिए ताकि जनता के पैसे से जनता का हित हो सके। कम खर्च बजट में क्या कहा है भी, जो जनता, ऐसा बजट तैयार हो कि जनता के पैसे से किसका हित हो, जनता का ही हित हो। हम आज इस बजट को ख़त्म करेंगे। अब एक बार बजट को हम शुरू से देख लेते हैं ब्रीफ में। जब हमने पहले पढ़ा था बजट क्या था, बजट एक प्रसार, आपको पता है बजट का क्या अर्थ है। बजट एक सब, बजट शब्द फ्रेंच भाषा के बोगेट से लिया गया था, जिसका अर्थ है चमड़े का थैला। सन 1733 में इंग्लैंड में, इंग्लैंड के वित्त मंत्री सर रॉबर्ट वॉलपोल ने इसको संसद में प्रस्तुत किया था। हमारे संविधान में जो बजट शब्द का उल्लेख है नहीं है, इसकी जगह पर वार्षिक वित्तीय विवरण का उल्लेख किया गया था। जो वार्षिक वित्तीय विवरण है आपको पता है 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक, इसका आर्टिकल अनुच्छेद 112 में किया गया है।
हम इस पूरे चैप्टर को बजट को फिर एक बार रिपीट कर रहे हैं। बजट एक सरकार की राजकोषीय नीति या फ़िज़िकल पॉलिसी का लेख पत्र है। राष्ट्रपति की सहमति से वित्त मंत्री लोकसभा में वित्तीय वर्ष के लिए बजट प्रस्तुत करता है। संसद में बजट को मनी बिल के रूप में प्रयुक्त प्रस्तुत किया जाता है। संसद में बजट को क्या किसके रूप में? मनी बिल को। मनी बिल क्या है? संविधान के अनुच्छेद एक 110 में इसका उल्लेख है। इसे लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है। कोई बिल मनी बिल है क्या नहीं, ये लोकसभा का स्पीकर इसको पारित करता है या बताता है। उसके बाद है संचित निधि से धन निकालना, जमा करना, उधार लेना, उधार देना। संचित निधि में एक डायग्राम भी बना सकते हैं, जिसमें हमने मनी लिखा हुआ यहाँ पर आप नोटों की पिक्चर बना सकते हैं, हंड्रेड, पाँच सौ के जो भी नोट है। न्यू टैक्स, इन चीज़ों को लाना या हटाना संबंधित प्रस्ताव वाले विधेयक बिल, मनी बिल कहलाते हैं। अब मनी बिल पास देखो कैसे होता है। सबसे पहले लोक स्पीकर, लोकसभा का स्पीकर पारित करता है, उसके बाद लोकसभा स्पीकर से राष्ट्रपति, राष्ट्रपति से लोकसभा और लोकसभा से राज्यसभा में आता है। चौदह दिन के अंदर अंदर उनको इसका परिणाम देना होता है। अर्थात राज्यसभा के बाद लोकसभा में और लोकसभा से द्वारा राष्ट्रपति। उसके बाद हमने पढ़ा था फाइनेंस बिल के बारे में। इस दस्तावेज़ में फाइनेंशियल बिल क्या है, धन विधेयक, वित्त विधेयक क्या है, वित्त विधेयक के बारे में क्या है। इस दस्तावेज़ में नए करों को लागू करने और नए करों में परिवर्तन करने संबंधित प्रस्ताव होते हैं, जिसे वित्त विधेयक कहते हैं। इसका उल्लेख संविधान के अनुच्छेद 117 में किया गया है। उसके बारे में पढ़ा था हमने क्वेश्चन, बजट कौन तैयार करता है? वित्त मंत्रालय, फाइनेंशियल मिनिस्टर या फाइनेंशियल सेक्रेटरी या वित्त सचिव भी इसको तैयार कर सकता है। संसद द्वारा बजट पास किए जाने तक सरकारी खर्च लेखानुदान कौन से अकाउंट से आते हैं? वोट ऑन अकाउंट के तहत खर्च किया जाता है, प्राप्त किया जाता है। इसका संविधान में अनुच्छेद 116 में उल्लेख है। जिस दिन बजट लोकसभा में आता है उस दिन कहाँ पेश किया जाता है? राज्यसभा में प्रस्तुत किया जाता है। रेल बजट आपको पता है, एकवर्थ कमेटी के अनुसार इसको अलग कर दिया गया था 1924 में, बहुत बार बता भी चुके हैं। उसके बाद इसको दोबारा से फिर से इसमें मिला लिया गया था फाइनली वन फैब 2017 को। इसको जनरल बजट के साथ मिला लिया गया और इसको एक साथ प्रस्तुत भी किया गया है। उसके बाद हमने पढ़ा था टाइप्स ऑफ़ बजट के बारे में, परफॉर्मेंस बजट, निष्पादन बजट कहते हैं। वित्तीय वर्ष के परिणामों को आधार मानकर अगले वर्ष के बजट को तैयार करना ही क्या कहता है, परफॉर्मेंस। उसके बाद आता था ज़ीरो बेस्ड बजट सिस्टम। इस प्रणाली को एक सनसेट सनसेट बजट भी कहा जाता है। कौन सी प्रणाली को? ज़ीरो बेस्ड सिस्टम प्रणाली को। इस प्रणाली का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? अमेरिका ने। कब? 1973 में। और भारत में इस प्रणाली की शुरुआत 1987 टू 88 में हुई। सबसे पहले राज्य है जिसने ज़ीरो बेस्ड बजट सिस्टम बनाया, कौन सा था वो बेटा? आंध्र प्रदेश, जैसा कि आप देख पा रहे हैं।
उस, उसके बाद हमने पढ़ा था क्वेश्चन कल था एक अच्छे बजट के सिद्धांतों की व्याख्या, जो हमने अभी नाइन के नाइन पॉइंट आपसे डिस्कस कर लिए। सभी विद्यार्थी एक बात और ध्यान रखें, आप इन क्वेश्चनों को रट्टाफिकेशन मत करें, पॉइंट समझें और पॉइंट के अकॉर्डिंग लिख, अकॉर्डिंग लिखें, राइट करें अपनी नोटबुक में। इससे आपको क्या होगा कि आपको लिखने की प्रैक्टिस होगी और एक आप उसको अच्छे से लिख पाएंगे। कि बहुत सारे विद्यार्थी क्या करते हैं, इसमें रट्टाफिकेशन पे लगे रहते हैं, भी काम मिल गया बस उसको लिखना लिखना, नहीं ऐसा कुछ नहीं बेटा। आप इसको राइट करें, पॉइंट लिखें और इस पॉइंट को अपनी नॉलेज में अपने अकॉर्डिंग टू स्टेप लिखने की भी कोशिश करें। क्यों जैसे कि आप अपने आप लिखोगे तो नेचुरल लेके आपको जल्दी इसको समझ भी आएगा। सभी विद्यार्थी इसको राइट भी करें और लर्न भी करें। जैसे कि आपने देख लिया कि बजट के बारे में, बजट का एक लॉन्ग क्वेश्चन श्योरली आता है। Thank you, have a good day. कल हम आपके साथ प्लस टू क्लास की हिस्ट्री लेकर फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ मंगलमय हो।